जय श्री राम मेरे सिंह राशि के प्यारे जातक जातिका, मैं हूं आपके साथ आपका अपना डॉक्टर राज मिश्रा। सिंह राशि कालपुरुष के पंचम स्थान की राशि और स्पेशली इस महीने स्वयं सूर्य आपकी राशि में गोचर करने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं अगस्त महीने की, क्या रहेगा अगस्त में आपके लिए खास, इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन मैं एक महत्वपूर्ण सूचना आपको दे दूं, हर महीने देता आया हूं कि यदि श्रीमद् भागवत की कथा, श्री राम कथा, श्री शिव महापुराण की कथा आप अपने क्षेत्र में कराना चाहते हैं, संगीत में सुंदरकांड पाठ इत्यादि कराना चाहते हैं देश या विदेश में, तो कृपया आप मेरे साथ संपर्क कर सकते हैं। इस कार्यक्रम को अपने क्षेत्र में आयोजित कर सकते हैं मेरे द्वारा, और इसके द्वारा आपके जीवन में, आपके घर में जो अशांति पीड़ा है उसको दूर किया जाए और उसके साथ आपके पितृदोष इत्यादि को दूर किया जाए। इस प्रकार का मेरा प्रयास रहता है। मुझसे बात करना चाहते हैं तो कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के आप मेरे साथ बात कर सकते हैं जब भी बात करना चाहते हैं। आइए हम बात करें थोड़ी सी सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि किस नक्षत्र से बनती है और राशि स्वामी इसके कौन हैं? तो सूर्य आपके राशि स्वामी हैं। सिंह राशि अगर देखा जाए तो कालपुरुष की पंचम क्षेत्र की राशि मानी जाती है। कालपुरुष के अगर हम हृदय से लेकर के और पेट क्षेत्र की बात करें तो ये राशि इससे रिलेटेड राशि मानी जाती है। अगर हम सिंह राशि की बात करते हैं, सिंह राशि के स्वामी सूर्य हैं, पूर्व दिशा की राशि है, क्षत्रिय प्रकृति की राशि है। मघा नक्षत्र, पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र और उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के एक चरण से मिलाकर के बनती है सिंह राशि। मघा नक्षत्र के स्वामी केतु, पूर्वा फाल्गुनी के स्वामी शुक्र और उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के स्वामी सूर्य, यानी केतु, सूर्य और शुक्र, ये तीन प्लैनेट इस राशि के लिए विशेष रिस्पॉन्सिबल प्लैनेट माने जाते हैं। सिंह राशि को अगर देखा जाए, क्योंकि वन में विचरण करने वाली राशि है, सिंह राशि के व्यक्ति के लिए व्यवसाय करना सबसे फायदेमंद होता है। सिंह राशि स्थिर प्रकृति की राशि, इसलिए व्यवसाय फायदेमंद होता है। बट सिंह राशि के लिए सबसे ज्यादा इच्छा रहती है सरकारी नौकरी को प्राप्त करने की, कि सरकारी नौकरी विशेष रूप से प्राप्त किया जाए। स्पेशली अगर हम बात करें भाद्रपद मास में जन्म हुआ हो, भाद्रपद मास शायद अगस्त का महीना, अगस्त सितंबर का महीना करीब करीब भाद्रपद मास में आता है, सितंबर में जन्म हुआ हो और अगर सुबह सूर्य उदय से एक से डेढ़ घंटे के अंदर जन्म हुआ हो, तो ऐसी परिस्थिति में सिंह राशि के जातक जातिका राजनैतिक क्षेत्र में बहुत सफल होते हैं और ऐसे जातक जातिका किसी के अंडर में कभी काम नहीं कर पाते हैं। उनकी सरकारी नौकरी से कम की इच्छा ही नहीं होती है या फिर स्वयं का व्यवसाय ही करते हैं। दूसरे के अंडर में कार्य करना सिंह राशि के लिए बहुत मुश्किल होता है।
सिंह राशि की जो इच्छा होती है हर व्यक्ति को प्रोटेक्ट करना, हर व्यक्ति को मदद करने की इच्छा हमेशा रहती है सिंह राशि के लिए। सिंह राशि के लिए कहा जाता है कि ऐसे व्यक्ति को गर्म पदार्थ, मादक पदार्थों के सेवन से दूर रहना चाहिए, यानी बहुत गर्म भोजन सिंह राशि के जातक जातिका को नहीं करना चाहिए। नशीली पदार्थों के सेवन से बहुत बचने की आवश्यकता होती है कि ऑलरेडी आपका जो नेचर होता है अग्रेसिव होता है, ऑलरेडी नेचर आपका क्रोधित होता है। गर्म, तीखा या मादक पदार्थ के सेवन से उसकी मात्रा और बढ़ जाती है, जिस कारण से आपको और दिक्कत होने की संभावना रहती है। जल्दबाजी के कामों से आपको बचना रहता है, ठीक है। जल्दबाजी के काम आपको नहीं करने चाहिए, उससे बचना चाहिए। ब्लड से रिलेटेड कोई भी इंफेक्शन इत्यादि अगर शरीर में हो तो तुरंत उसकी उचित उसका इलाज करना चाहिए। बुखार को कभी भी सिंह राशि के जातक जातिका को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, यानी ब्लड से रिलेटेड, बुखार से रिलेटेड जो समस्याएं हैं वो हमेशा सिंह राशि के लिए बड़ा स्वरूप धारण कर लेती हैं। आइए बात करते हैं अगस्त में आखिर क्या रहने वाला है। 16 अगस्त तक, क्योंकि कर्क राशि में सूर्य गोचर करेंगे, सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त तक आपके राशि स्वामी हैं। यहां तक आपके कॉन्फिडेंस लेवल में कमी देखने को मिलेगी, अजीब से स्वप्न आते हुए देखने को मिलेंगे, प्रयास के बाद भी असफलता प्राप्त होती हुई दिखेगी, मानसिक अशांति इत्यादि रहेगी। लेकिन 16 तारीख के बाद जैसे ही सूर्य सिंह राशि के अंतर्गत प्रवेश करेंगे, आपके अंदर एक अलग सी ऊर्जा आएगी, मान सम्मान प्राप्त होगा, नए लोगों के साथ मुलाकात होगी और सम्मान प्रतिष्ठा इत्यादि मिलेगी आपको। आप देखेंगे कि लोगों के अंदर एक बड़ा सुंदर परिवर्तन देखने को मिल रहा है। 16 तारीख से पहले आपको हॉस्पिटल इत्यादि के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं, स्वास्थ्य इत्यादि को लेकर के दिक्कतें उत्पन्न रह सकती हैं। लेकिन 16 तारीख के बाद स्पीड स्पीड से रिकवरी और स्वास्थ्य बेहतर, इस प्रकार की परिस्थितियां आपके साथ निश्चित रूप से रहने वाली हैं। क्या इस महीने हम स्वास्थ्य को ये माने कि स्वास्थ्य की दृष्टि से जो ये माह है वो बेहतर रहेगा? यस, बिल्कुल कहा जा सकता है। बिफोर जो हाफ मंथ होगा अगस्त का, 16 तारीख से पहले वाला जो समय होगा, ये स्वास्थ्य के लिए अच्छे समय की दृष्टि में नहीं देखा जाएगा, लेकिन 16 तारीख के बाद का जो समय है वो निश्चित रूप से बेहतर देखा जाएगा। क्या नौकरी के दृष्टि से ये माह अच्छा होगा? यस, ये कहा जा सकता है कि प्रोफेशनल लाइफ की, क्योंकि टेंथ हाउस में मंगल का और बृहस्पति का गोचर रहेगा, इसलिए व्यापार में वृद्धि, नौकरी में सुंदर परिवर्तन, व्यापार में वृद्धि, नौकरी के अंतर्गत सुंदर अगर परिवर्तन की बात की जाए तो नौकरी के लिए सुंदर परिवर्तन, नई नौकरी की प्राप्ति, उसका रीजन है मंगल और बृहस्पति तो दसम भाव में गोचर करेंगे, बट दसम के स्वामी बुध के साथ जाकर के लग्न में गोचर करेंगे, तो ये एक बड़ा सुंदर समावेश रहेगा। इस महीने कुछ खास प्रतिष्ठा सम्मान आपको प्राप्त होगा। आप नोट करके भी इस बात को रख सकते हैं और आप इसको चेक कीजिएगा कि पिछले महीने की अपेक्षा इस महीने आपके सम्मान में वृद्धि हुई है, लोगों ने ज्यादा रिस्पेक्ट किया है, ज्यादा अपॉर्चुनिटी आपकी मिली है, आपको मिली है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी निश्चित रूप से बढ़ा है। तो 16 के बाद स्वास्थ्य की दृष्टि से, मान सम्मान की दृष्टि से, प्रोफेशनल लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कहा जाए तो ये कंडीशन आपके लिए निश्चित रूप से अच्छी दिख रही है। संतान इत्यादि यानी बच्चे इत्यादि भी अच्छी सफलता को प्राप्त करेंगे ऐसा दिख रहा है। लेकिन आर्थिक परिस्थिति को लेकर के, क्योंकि सेकंड के स्वामी और इलेवेंथ के स्वामी बुध एक तो वक्री रहेंगे, वक्री के साथ साथ अस्त भी होंगे, तो आर्थिक परिस्थिति को लेकर के इस महीने झंझटें रहेंगी, आर्थिक परिस्थिति अच्छी नहीं होगी। साथ में कुटुंब के अंदर उलझनों का समावेश रहेगा। रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे लाइव आता हूं, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। आप जानते हैं कि rashiphal में बहुत सारा जानकारी देना मुश्किल होता है। अधिकतम समय मैं फ्री होता हूं कॉल अपॉइंटमेंट के लिए। आप कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के मेरे साथ बहुत विस्तार से चर्चा कर सकते हैं। जो भी जानकारी आपको प्राप्त करनी है आप प्लीज मेरे साथ उसको प्राप्त कर सकते हैं। भगवान आपके जीवन को सुख समृद्धियों से परिपूर्ण रखें, इसी शुभकामना के साथ इस कार्यक्रम को देता हूं विराम। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।